दोस्तों नमस्कार भारत रेल यातरी चैनल पर आपसे भी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तों आज जिस रेल लाइन के बारे में हम लोग बात करने के लिए जा रहे हैं उस रेल लाइन के बारे में मैंने अल्डेडी बहुत बहुत बार लेटेस्ट अप्लेट चुक कुका हूं लेकिन आज भूबा बात करूंगा गोडड़ा-फिरूपैंति-डर लाइन के बारे में गोड़ा-फिरूपैंति-डर लाइन अंग प्रदेश के छेत्र में आता है हुद्यों जो कि पूरे भारत देश में ही नहीं पूरे ऐस ważne महा दूइप में नहीं बलकि पूरे के पूरे दुनिया में इनफेक्ट कहें बड़ा मांड में सबसे ज़्यादा स्वभिमान वाला छेत्र और इतिहास जिसका रहा है गुड़ा पिरपेंटी रेल लाइन के वारे में अगर मैं बात करूं तो इस रेल लाइन से हमेशा आया दिन कोई न कोई अ थी तरीखें से में लाइन और सिमानचल रही यहां तक कि छो इस दोनों रेल लाइन आपको दिख रही है यह दोनों रैल लाइन वे यह comparing में मेन लाइन और यह वाली जो रेल लाइन है खगड़िया नोगचिया कटिहार वाली जो मेन लाइन है यह दोनों रेल लाइन अभी कनेक्ट होने के लिए बहुत बार मतलब कि बढ़िया हो करके इस तरीके साना पड़ता है यहाँ पे एक ही पूल उना हुआ है तो बहुत जादा ही होता है लेकिन अभी यह दोनों रेल लाइन कनेक्ट हो जाका इस तरीके से भी कैसे कनेक्ट होगा सब कुछ बताऊंगा वीडियो में बने रहें लेकिन उसके आ बाल कलर में सब्सक्राइब बटन होगा आप उस चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें है तो दोस्तों गुड़ा पिर्पहांति रेल लाइन के बन जाने से क्या होगा कि ट्रेने डायरेक्ट ही जसीडी से आप यह देख सकते हैं जसीडी से ट्रेने पिरपेती आ जाएंगी तो बहुत सारी ट्रेने जो कि अभी नहीं चल रही है वो सब ट्रेने आगे डाइवर्ट हो सकती है इस रूट पर उसके बाद दोस्तों आप यह देख सकते हैं कि यह वाला जो सक्षन है यहां पर भी एक ब्रीज बनने वाला है गंगा नदी के ऊपर इससे क्या होगा कि कल को कोई भी ट्रेन जोकी गुट्डा पिरपेंटी रेल रूट पर चलेंगी वो ट्रेन आगे भी जा करके सिमान चल या फिर उत्तर बिहार से कनेक्ट हो सकती है कैसे कनेक्ट होंगी वह मैं आपको सब कुछ बताता हूं कि किस तरीके से कनेक्शन होंगे गृतरिया और यहां पर आप दोस्तों देख भी पा रहेंगे फ्रपेंटी शिम्नलायनपूर कहां लगाऊ तो कुछ इस तरीके से की मेल लाइन बनने वाली है कि कुछ इस तरीके से मैं आपको लिखाता हूं कतरिया से उिर्ज दोेंगर करके इस तरीके से जो एंसें टाइम्स में उनिवर्सिटे थी वो है तो यह दोनों यह लाइन बन जाने से क्या होगा कि जो भी ट्रेने उत्तर विहार से भी इस तरीके से जा सकती है जैसे सिमान चल या नौर्थ इस्ट कुछ ट्रेने डाइवर्ट हो सकती है इस रेल मार्क से भागलपूर होते है और फिर पैति में फिर फाइनली इंजनरी वर्स करके यह सीडी को भी जा सकती है तो बहुत ही ज्यादा फाइदे मन लोगा आए देख लेते हैं जो अपडेट क्या है अपडेट दोस्तों यह है आप यहां पर देख पारे होंगे लिखा हुआ है गुड़ा पिरपैंति लेल लाइन के लिए 25 सेक्टेर जमीन का होगा अधिगरन भू अरजन विभाग ने सर्वे शुरू किया तो अब इसमें विस्तार साज हम देखेंगे यह आप देख पारे होंगे 22 मई का यह अपडेट है और आज 23 मई हो गया है तो देखते हैं क्या अपडेट निकल कर सामन आ रहा है अपडेट में दोस्तों देखें लिखा हुए गुड़ा पिरपेते रेल लाइन के लिए 25 सेक्टेर जमीन का अधिगरन होगा भू अरजन विवाग ने ऑन दे स्पोर्ट सर्वे का काम सुरू कर दिया है भू अरजन विवाग के करमचारी वह अमीन जमीन का सर्व के दवरान देखा जा रहा है कि जिस होकर रेल्वे लाइन गुजरेगी वह माकाम तो नहीं है पेर पौदे तो नहीं है पर रुजना के लिए चिन्नित पांच मौझे के 241 खचरेक की अस्थलिये जांच की जारी सर्वेक बाद अधी सूचना जारी की जाएगी इसके बाद पिरपैंती अंचल में 25 एक्टेर जमीन का बूर अर्जन का काम सुरू हो जाएगा पिरपैंती के अंचल अधिकारी जमीन का रिकॉर्ड भू अर्जन विभाग को उपलब्द करा दिया है 68 किलोमेटर गुड़ा से पिरपैंती नहीं रेलाइन बनेगी 8 किलोमेटर पिरपै पिरपैंती रेला नियोजना तयार की गई थी इससे तीन फेज में पूरा किया जाना है पहले फेज में गुड़ा महगामा के बिच अथाइस किलोमेटर पट्र बिचेएगी गुड़ा से पिरपैंती के पिरपैंती के पिरपैंती मौजा में 2.2185 हेक्टेयर मजरोवी मौजा में सबसे अधिक 12.8992 हेक्टिवर परस बनना मौजा में 9.0191 हेक्टेयर जमीन का अधिग्रहन होगा प्यालापूर मौजा में जमीन को लेकर सर्वे चल रहा है यहां कितनी जमीन का अधिग्रहन होगा सर्वे के बाद आगलन होगा गोड़ा से महगामा तक 28 किलोमेटर डेल लाइन बनाने का टेंडर डेलवे की योड़ से निकाल दिया गया है इस पर 468 करोड रुपए खर्च होंगे इस रूट पर डेल लाइन बिछाने के साथ इलेक्टिफिकेशन सिग्नल वर टेली कॉम का काम होगा जसीरी पिर पहंती बीच 127 किलोमेटर के इस प्रोजेक्ट में 68 किलोमेटर गोड़ा से पिर पहंती नहीं रेलाइन बनेगी यह लाइन बटेसोर स्थान नोगसिया रेलवेब पूल से भी जुड़ जाएगा इससे बाबानगरी देवघर पिर पहंती के साथ साथ उत्तर वदक्षिन बिहार के कई जिले से रेल लाइन से गुजर जाएगा जुड़ जाएगा वही हो गया गुजर जुड़ जाएगा एक ही बात है तो दोस्तों गोड़ा पिरपेती रेल लाइन के लिए जैमीन सर्वे का काम सुरू हो गया है जैमीन का सर्वे होने के बाद अदिसोतना जारी की यह राकेश कुमार जो भूह अर्जन पताधिकारी है इनके द्वारा जानकारी दी गई वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जुरूर बता हैं वीडियो अच्छा लगा उथ हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद आपने अपना बहुत मुरी समय देए इसके लिए हर्दिक सुक्राइब जै हिन जै भारत जै पिहार जै अंग परते